Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. So guys, हम लोग करने वाले हैं यहाँ पर नवोदय, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आप लोगों को, ओके, नवोदय एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम के कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। नवोदय एंट्रेंस एग्ज़ाम के बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाला हूँ। थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चन कहेंगे क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं बच्चों ने करके सॉल्व करके निकाले हैं और थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं उनमें। तो आइए देखिए, मैं पहला क्वेश्चन आपके सामने आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन आज का क्वेश्चन है a one two five zero metre long train. Question बता रहा हूँ मैं, a one two five zero metre long train covers a distance of one kilometre in two minute. तो मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, one two five zero metre long train covers a distance of 1 kilometer, 1 kilometer in 2 minute, in 2 minute. It crosses another stationary train in 4 minute. It crosses another stationary train in 4 minute. 4 minute. Find the length of the stationary train. Find the length of stationary, stationary train. Stationary का मतलब होता है रुकी हुई। मैंने क्वेश्चन आपके सामने इसलिए लिख दिया कि जो बच्चे लिखना चाहते हैं वो क्वेश्चन भी देख लें। तो सीन क्या है क्वेश्चन का, क्वेश्चन लिखने से ज़्यादा कुछ नहीं है। सीन क्या है क्वेश्चन का, एक वन टू फाइव जीरो मीटर लंबी ट्रेन है, ये मान लीजिए ये ट्रेन है, ओके, ये ट्रेन है, ओके, ये one two five zero metre train है, long train, crosses a distance of one kilometre in two minute. तो सबसे पहले हम यहाँ से इसकी स्पीड निकाल लेते हैं। तो स्पीड इक्वल्स टू होता है कितना, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो डिस्टेंस क्या दे रखा है, डिस्टेंस दे रखा है कि ये जो ट्रेन है वन टू फाइव जीरो मीटर लंबी ट्रेन है, ये कवर करती है वन किलोमीटर को टू मिनट में, वन किलोमीटर को टू मिनट में। तो डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करी, वन किलोमीटर मीन्स वन थाउजेंड मीटर, और टू मिनट, टू मिनट में ट्रेवल करती है। A one two five zero metre long train covers a distance of one kilometre in two minute, तो अपॉन टू मिनट। ठीक है भाई, अच्छी बात है ये। तो इसको मैंने सॉल्व कर दिया, तो इसकी स्पीड कितनी आ गई, टू से कट गया ये, five hundred metre पर मिनट, फाइव हंड्रेड मीटर पर मिनट, ये इसकी स्पीड आ चुकी है।
ठीक है, अब अगला क्या कह रहा है भाई साहब? अगला ये कह रहा है कि इस स्पीड से ये ट्रेन चल रही है, याद रखना, इस स्पीड से ये ट्रेन चल रही है। और आप कहोगे कि सर मिनट को सेकंड में बदल लो, कोई ज़रूरत नहीं है मिनट को सेकंड में बदलने की, क्योंकि पूरा क्वेश्चन मिनट में ही है। तो स्पीड को अपन को मीटर पर मिनट में ही चलने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आगे देखो क्या होने वाला है। अब आगे ये होने वाला है कि ये जो ट्रेन है एक ब्रिज को क्रॉस करती है, ये ट्रेन जो है एक ब्रिज को क्रॉस करती है, ये ट्रेन है और इसके सामने ये ब्रिज आ चुका है, इसको ऐसा इतना बड़ा ब्रिज है ये, ओके, ये ब्रिज है। इस it crosses another stationary, sorry bridge नहीं है, ट्रेन खड़ी हुई है, ब्रिज को क्रॉस नहीं करती, ट्रेन को क्रॉस करती है। तो चलो कोई नहीं, इसको ट्रेन मान लो। ये एक दूसरी ट्रेन जो है इस लाइन से आ रही है दूसरी ट्रेन, ये इसको क्रॉस करेगी। It crosses another stationary train, आ नहीं रही है, रुकी हुई है ट्रेन, तो इसको क्रॉस करके जा रही है दूसरे पटरी पे। कितने मिनट लगाती है? फोर मिनट लगाती है। कितना मिनट लगाती है?
Four
four minute, ठीक है, फोर मिनट लगाती है। मतलब जो टाइम है इसको यहाँ से लेके यहाँ तक जाने का, इधर ट्रेन बाहर जब निकलेगी तो तब तक समय कितना लग चुका होगा? फोर मिनट। कितना लग चुका होगा?
four minute
four minute. आपको बताना है कि ये जो ट्रेन खड़ी हुई है, खड़ी हुई ट्रेन की लेंथ कितनी है। इसकी लेंथ मैं मान लेता हूँ एक्स। कितनी मान लेता हूँ लेंथ? एक्स। अगेन आप फॉर्मूला लगाइए, फॉर्मूला इक्वल टू होता है स्पीड इक्वल्स टू होता है डिस्टेंस अपॉन time.
time
तो जो ट्रेन की स्पीड है वो तो आपको पता चल चुकी है 500 मीटर पर मिनट, ये देख लीजिए 500 मीटर पर मिनट।
five hundred minute
distance कितनी होगी? देखो भाई खुद ट्रेन की लेंथ कितनी है, 1250 मीटर दिए ना, हाँ ये 1250 मीटर है। ये ट्रेन जो ट्रेवल करेगी इसकी भी लेंथ ट्रेवल होगी और इसको पूरा पार करने के लिए इसकी भी लेंथ होगी, तो कितना हो गया twelve one two five zero plus x, plus कितना एक्स। क्लियर हो गया?
hmm
One two five zero plus x, ये किसमें आएगा? मीटर में। किसमें आएगा? मीटर में, क्योंकि ट्रेन की ये वाली लेंथ भी मीटर में है और ये लेंथ भी मीटर में है।
metre
One two five zero metre की ट्रेन है और साथ में एक्स भी मीटर में है। अपॉन टाइम कितना ले रही है? फोर मिनट। कितने मिनट? तो minute से मिनट क्या हो गया?
four minute cancel
cancel, ठीक है ना। अब अपने पास में देखिए फोर इंटू फाइव हंड्रेड कितना हो गया? टू थाउजेंड। कितना हो गया?
two thousand
two thousand. कैसे ये फोर इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, four into five hundred equal to two thousand और यहाँ पर आ जाएगा one two five zero plus कितना बचा इधर पे? एक्स। क्लियर ना? तो x equals to two thousand minus में चला जाएगा ये one two five zero, zero में जीरो का जीरो, दस में से पाँच जगह पाँच चले जाएंगे।
हाँ
ये कितना बन जाएगा? नाइन में से टू गए सेवन बन जाएगा और ये एक कैरी होकर के ये बन जाएगा। ओ सॉरी, ये तो पूरा का पूरा कैंसिल हो जाएगा, वन सेवन। सो आंसर आएगा x equal to seven fifty metres. कितने मीटर?
seven
seven fifty metre. Check करिए आंसर है क्या? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी है। यहाँ जो ऑप्शन दिए गए हैं, ए में दिया गया है ट्वेल्व फिफ्टी मीटर, बी में दिया गया है 500 मीटर, सी में दिया गया है कितना? 750 मीटर। तो आगे देखने की जरूरत ही नहीं है। Correct answer is 750 metre. Clear है?
हम्म नहीं।
एनी प्रॉब्लम? चलिए अगला क्वेश्चन बताएंगे बच्चे। ओके गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 में आपको आइडिया देता हूँ क्वेश्चन नंबर 47 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 47 यहाँ पे कह रहा है कि a cube of lead eight six centimetre is melted to form 27 equal cubes, the length of the edge of the small cube. समझिए क्वेश्चन मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। पहले एक क्यूब है लेड का, लेड एक मेटल होती है बच्चों, लेड से मेटल से बना हुआ एक क्यूब है और क्यूब की सारी साइड्स क्या होती हैं? इक्वल होती है। तो ये आपके सामने एक क्यूब दिख रहा है, ये एक लेड का बना हुआ क्यूब है। अब इसकी साइड जो है वो 6 सेंटीमीटर, मतलब इसकी लेंथ भी 6 सेंटीमीटर है, ब्रेड्थ भी 6 है और हाइट भी कितनी है? 6 है। कह रहा है इसको पिघला करके आपने, इसको पिघला करके आपने 27 छोटे छोटे क्यूब्स बनाए हैं। मतलब छोटे छोटे नंबर में कितने हैं?
Seven.
27। 27 मल्टीप्लाई कितने बने? छोटे से क्यूब्स बनाए हैं, ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्यूब्स। अब मैं 27 तो बना नहीं सकता हूँ, इसलिए मैंने 27 इंटू ऐसा लिख दिया कि एक क्यूब का 27 टाइम्स। ये नो। अब कह रहा है इस क्यूब की साइड फाइंड करो, तो I suppose इसकी साइड कितनी है?
Yes.
एक्स है। कितनी है?
X.
X. तो मैं क्या कह सकता हूँ भाई, बड़े वाले क्यूब को अपने छोटे वाले क्यूब में बदलना है, तो बड़े वाले क्यूब का पूरा का पूरा मटेरियल इसमें चला गया होगा, मतलब इस पूरा का पूरा मटेरियल मैटर इसमें चला गया होगा। और मीटर, मैटर में क्या कन्वर्ट होता है? वॉल्यूम। क्या कन्वर्ट हुआ है?
Volume.
Volume. मतलब जितना इसका वॉल्यूम है उतना इसका वॉल्यूम होगा। So I can say V big, बड़े वाले क्यूब का volume equal to 27 times of V small. ये सुनो, बड़े वाले क्यूब का volume equal to 27 times of small cube का वॉल्यूम।
Yes.
बड़े वाले क्यूब का volume 6 into six into six, because length into breadth into height. Volume किस में आएगा? सेंटीमीटर क्यूबिक में आएगा। किस में आएगा?
Centimetre cube.
क्योंकि लेंथ भी सेंटीमीटर में है, ब्रेड्थ भी सेंटीमीटर में है और हाइट भी सेंटीमीटर में है।
Centimetre.
So centimetre cubic equal to 27 into, ये क्या है? एक्स सेंटीमीटर मान लिया। So I suppose that this is x centimetre cubic, तो x into x into x कितना हो जाएगा? X cube, x cube centimetre cubic.
X X cube.
Because ऐसे करेंगे ना, लेंथ भी एक्स है, ब्रेड्थ भी एक्स है और हाइट भी एक्स है, तो x into x into x is equal to x cube और सेंटीमीटर क्यूबिक वॉल्यूम है। क्लियर यस और no?
Yes.
Any problem?
No.
No. So चलिए एक्स सेंटीमीटर क्यूबिक, अब इसको जो जो काटना हो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर क्यूबिक कैंसिल कर दीजिए। Six into six into six रहने दीजिए, six into six into six. यहाँ पे ट्वेंटी सेवन को नीचे लेके आइए। अब जो ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन क्या बनेगा? Three into three into three, because three का क्यूब कितना होता है?
Three.
ट्वेंटी सेवन। तो नीचे आएगा तो three into three into three, इधर पे क्या बचेगा? एक्स का क्यूब। सो अब आप इसको क्या लिख सकते हो? इसको लिख सकते हो सिक्स का क्यूब अपॉन थ्री का cube is equals to x का क्यूब। क्लियर?
नाउ इसको कंप्लीट कर लीजिए, ये बन जाएगा सिक्स, ये बन जाएगा थ्री का whole cube is equals to x का क्यूब, थ्री से टू टाइम्स थ्री टू जा six, it means two cube equal to x cube, cube से क्यूब कैंसिल कर दीजिए, answer x equal to two, two क्या एक्स किसमें, सेंटीमीटर में है, तो जो छोटे क्यूब की साइड्स बनेंगी वो कितने सेंटीमीटर की बनेंगी, टू सेंटीमीटर की। डन, Any problem?
Done. No.
देखिए बच्चों आप यहीं पर इसको सॉल्व भी कर सकते हैं, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और थ्री टू जा Six, तो two into two into two मतलब टू का क्यूब इक्वल्स टू कितना, एक्स का क्यूब, Cube से क्यूब कैंसिल हो जाएगा, एक्स इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, To.
Six. X का cube. Two.
Actually मैं आपको एक और अच्छी बात बताऊँ जो आप लोग शायद जानते नहीं होंगे, जैसे कि आपने लिखा ना टू का क्यूब इक्वल टू एक्स का क्यूब, इसका मीनिंग क्या होता है, इसको पहले पलट के लिख लो, और याद रखो पलट के लिखने में दोनों जब पलटो तो साइन नहीं चेंज, चेंज होते हैं ना, तो एक्स का क्यूब इक्वल टू टू का क्यूब, यहाँ से एक्स क्यूब हटता है तो याद रखना सामने वाली चीज के ऊपर जो पावर आती है वो वन बाई थ्री करके आती है, है ना। जैसे x की power four equal to suppose a है, ए लिखा हुआ है, तो अगर आप x से पावर फोर हटाओगे तो यहाँ पे a की पावर कितनी बन जाएगी, one by four, तो यहाँ से टू की पावर थ्री की whole power one by three, three से थ्री कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ऊपर मल्टीप्लाई में है, ये वाली डिवाइड में है, क्लियर है ना।
One by
सो आंसर कितना आ गया यहाँ पे, two, clear, x equals to two centimetre लिखना मत भूलिएगा, correct answer two centimetre, done.
Done.
चलिए अगला क्वेश्चन जो बच्चों आपको है ना वो है अपना, मैं जो कंसेप्ट है उसमें कंसेप्ट का नाम बता दूं, उस कंसेप्ट का नाम है, अ, सब demand and supply, demand and supply. अब इसमें जिस कंसेप्ट से क्वेश्चन आता है उसका फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए। वो फॉर्मूला क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, उसका कंसेप्ट क्या है। हम्म, आपको फॉर्मूला याद करना है, बोलिए effective sale,
Effective
effective sale equals to, मतलब कि जो फाइनली जो सेल हुई है उसको बोलते हैं effective sale. Effective sale equals to x plus y, okay, plus X Y upon hundred. ये फॉर्मूला आप याद कर लीजिए इफेक्टिव सेल का, ठीक है ना। टोटल कंसेप्ट आप जाएँगे तो बहुत कंफ्यूज हो जाएँगे। इफेक्टिव सेल का फॉर्मूला आप इसको याद कर लीजिए। अब इसके जो क्वेश्चन आएँगे वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, तब आपको पता पड़ेगा कि इसके फॉर्मूले आप कैसे लगाओगे। हम्म, <clears throat> देखिए इसका कहने क्वेश्चन में जो आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 48, 46 यहाँ पे है, आपको लिए मैं बता रहा हूँ। क्वेश्चन का कहना है a decrease of 20% in the price of cycle, price में कमी आई है। कितने परसेंट की?
Twenty percent
twenty percent की। A decrease of twenty percent in the price of cycle increases its demand by twenty percent. इसके रेट कम होते हैं तो इसकी डिमांड जो है कितनी बढ़ गई है?
बढ़ती है।
ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गई है। ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गई है।
बढ़ गई।
ओके, ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गई है। The effect on the sale of the shop, तो ऐसा करने से जो दुकान में जो सेल है, सेल यानी कि जो बिक्री है, साइकिलों की बिक्री, ओके, रेट कम हो चुका है।
बिक्री
रेट क्या हो चुका है?
कम।
कम, डिमांड बढ़ गई है। तो ऐसा करने से बिक्री जो है कितनी बढ़ेगी या कितनी घटेगी? ऑप्शन में दिया गया है ए फोर परसेंट इंक्रीज करेगी, option number B four percent decrease करेगी, option number C ten percent decrease करेगी और option number D ten percent increase, sorry ये इंक्रीज था, टेन परसेंट डिक्रीज करेगी, option number C and option number D ten percent increase करेगी। अब आपको बताना है। ओके, इसको करेंगे। ओके गाइस, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन को हम कैसे बताएंगे। तो देखिए इसमें क्या हुआ है। देखिए पहला है प्राइस ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज हुआ है, तो मैंने फॉर्मूला बताया था X Y plus X Y upon hundred. तो डिक्रीज वाले को माइनस माना करो, इंक्रीज वाले को प्लस माना करो। तो कैसे सॉल्व होगा देखिए, एक्स मतलब डिक्रीज है माइनस ट्वेंटी, वाई इंक्रीज हो रहा है डिमांड यानी कि प्लस ट्वेंटी, और फिर प्लस दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए। दोनों का मल्टीप्लाई एक्स कितना है माइनस ट्वेंटी है, वाई कितना है प्लस ट्वेंटी है, और नीचे कितना है अपॉन हंड्रेड।
Hundred
minus twenty से प्लस ट्वेंटी कैंसिल हो चुके हैं, ऊपर कितना आ जाएगा माइनस फोर हंड्रेड, because ये प्लस है, ये पॉजिटिव और नेगेटिव का मल्टीप्लाई कितना आएगा negative, minus four hundred upon hundred, zero zero से zero zero cancel, answer आएगा minus four percent, minus four percent.
cancel percent
अब ये देखिए जी भाई साहब, फोर परसेंट नेगेटिव में आ रहा है, नेगेटिव मतलब डिक्रीज, नेगेटिव मतलब decrease, तो करेक्ट आंसर इसका होगा फोर परसेंट सेल जो है इसकी डिक्रीज हो जाएगी।
decrease
क्या हो जाएगा, फोर परसेंट इसकी सेल डिक्रीज हो जाएगी, मतलब इसकी जो बिक्री है वो चार परसेंट कम हो जाएगी।
decrease
चार परसेंट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। यस डन। तो इसका फॉर्मूला बस याद रखिएगा आप लोग, कंसेप्ट पे मत जाइए। फॉर्मूला है x plus Y plus X Y upon hundred, और एक्स और वाई जो है अगर बढ़े तो प्लस में लीजिएगा, और अगर घटे तो minus में लीजिएगा।
minus
डन। ओके, चलिए गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने रीड कर रहा हूँ, question number twenty, question number कौन सा है, फोर्टी सेवन।
forty seven
okay, इस बुक में, जिस बुक से मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन दिया है बच्चों। क्वेश्चन पढ़ रहा हूं मैं, a cricketer has an average twenty eight runs in the twenty fourth innings.
एक क्रिकेटर है उसके 24 इनिंग्स तक का एवरेज जो है वो 28 रन्स है, ठीक है ना।
Twenty eight run.
चलिए मैं क्वेश्चन को सी बना लेता हूँ। ये तो क्रिकेटर के 24 इनिंग्स तक का एवरेज 28 रन है। पहली इनिंग के रन्स मान लो एक्स वन, दूसरी इनिंग के रन्स एक्स टू, ऐसे ऐसे करते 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 24 इनिंग्स के रन का एवरेज, तो टोटल एवरेज का फार्मूला होता है sum of the total upon number of total points. तो कितने पॉइंट हैं यहाँ पे, 24 बार मैच खेला है तो इसका एवरेज कितना आ रहा है 28।
हाँ।
क्लियर है?
हाँ।
सो इसको निकाल लेता हूँ मैं, X one plus X two plus X three up to up to up to X twenty four equal to twenty eight multiply by twenty four.
Four. Four.
चलिए इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको, तो इसको मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ ट्वेंटी एट इंटू ट्वेंटी फोर को। यहाँ पे फोर एट जा थर्टी टू, कैरी आ गई थ्री, फोर टू जा एट, एट प्लस थ्री कितना इलेवन, कैंसिल, टू एट जा सिक्सटीन की सिक्स कैरी आ गई वन, टू टू जा four one five, two six plus one seven, five plus one six.
Eight sixteen five. Seven six seventy two.
So six seventy two run इसके ऑल टोटल हैं चौबीस मैचेस में। अब आगे क्वेश्चन पढ़ता हूँ, how many runs must he score in the twenty fifth inning to make his average twenty nine. कह रहा है कि आपको बताना है कि अपने पच्चीसवें मैच में वो कितने रन बनाए।
Nine.
तो x one plus x two plus up to up to up to up to plus x twenty four, ये तो चौबीसवें मैच तक का हिसाब था, अब है पच्चीसवें मैच का हिसाब, तो यहाँ पे है पच्चीसवां मैच का रन कितने हैं एक्स ट्वेंटी फाइव, और इसका एवरेज निकालने पर कितने से डिवाइड करोगे ट्वेंटी फाइव से, और एवरेज कितना आ रहा है इसका twenty nine.
Twenty five. Twenty nine.
Okay very good, इसको यहाँ जाने दीजिए। So x one plus x two से लेकर के डा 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 plus x twenty four plus x twenty five equal to twenty nine into twenty five.
X twenty five. Five equal to twenty nine into five.
Clear है? अब आपको ये वैल्यू तो पता है ही यहाँ तक की, ये वैल्यू आपने यहाँ निकाल रखी कितनी सिक्स सेवेंटी टू, कितनी निकाल रखी है, तो यहाँ पर आप पुट कर दीजिए six seventy two plus x twenty five, because six seventy two इसकी वैल्यू और एक्स ट्वेंटी फाइव वैसे का वैसे रख दिया, इक्वल्स टू कितना है twenty nine into twenty five, मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ twenty nine into twenty five, five nine या फोर्टी फाइव की five carry आ गई फोर, फाइव टू जा ten plus one fourteen, clear, two nine जा एटीन, वन टू टू जा four five, clear, here it is five, आठ चार बारह, ट्वेल्व, पाँच एक seven twenty five, so here it is seven twenty five.
हाँ। हाँ। Six seventy two. Forty five five four fourteen nine two eighteen one five twelve one seven twenty five. Five.
Now x twenty five equals to seven twenty five minus six seventy two, six seventy two, five में से टू गया थ्री बच गया, ट्वेल्व में से सेवन गया फाइव आ गया है, okay N N N N से सिक्स जीरो, यस, तो answer is fifty three.
Seven twenty five. Three twelve five six six zero zero.
So the fifty three run हैं उसके ट्वेंटी फिफ्थ इनिंग में, चेक करिए, yes answer is fifty three, correct option is D, fifty three run. Done बच्चों, बन जाएगा ना?
हम्म।
चलेगा इस देखिए अगला क्वेश्चन है, if a number B is ten percent less than another number C, फंसा दिया यहाँ पे, मतलब बी टेन परसेंट लेस है सी से, C is five percent more than one fifty. हाँ तो क्वेश्चन यहाँ से उठेगा क्योंकि सी के बारे में जानकारी है। तो कह रहा है, सोल्यूशन बनाता हूँ मैं इसका। सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से उठाऊंगा, C is five percent more than one fifty, तो C is equal to one fifty से कितना ज़्यादा, फाइव परसेंट, तो one fifty plus five percent, percent मतलब five upon hundred of कितना, वन फिफ्टी।
Five five percent upon hundred into one fifty.
भाई जिससे ज़्यादा होगा उसी का ही परसेंटेज तो ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करता हूँ, जीरो से जीरो क्या हो गया, Cancel.
Cancel.
सो ये हो गया अपने पास में फाइव अपॉन टेन, इसको लिख भी दूँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, या एक सेकेंड ऐसा मत करिए, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, मज़ा आएगा। फाइव अपॉन हंड्रेड इंटू कितना, वन fifty, ठीक है।
One fifty.
अब देखिए इसको मैं सॉल्व करता हूँ, पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो C equal to one fifty plus seven fifty हो जाएगा ऊपर और नीचे hundred.
Seven fifty upon hundred
अब दो जीरो कैंसिल करिए तो ये बच गया कितना, one fifty plus seven point five.
plus seven point
ये सुनो, one fifty plus seven point five, so it will be one fifty seven point five.
five.
ये आ गया हमारे पास, क्या है ये, सी है, क्या है ये, सी है, ठीक है।
C.
अब कह रहा है if a number A, if a number B is ten percent less than the another number C. अब जो दूसरा नंबर है, जो जिसके बारे में बात हो रही है बी के बारे में, वो सी से टेन परसेंट कम है। कितने परसेंट कम है, Ten percent.
Ten.
सो जो बी होगा, B is equals to C minus ten percent of C.
Ten percent of C.
ये सुनो, तो सी कितना आया हमारे पास में, one fifty seven point five, one fifty seven point five minus ten upon hundred of यानी multiply one fifty seven point five.
Seven point five minus ten upon hundred. Ten percent है।
Okay, yes, ten percent, ten percent है ना, लेस।
हाँ, ten ten.
क्लियर, क्लियर कि not clear?
Clear.
चलिए ये जीरो से एक जीरो क्या हो गया, Cancel.
Cancel.
So it is one fifty seven point five minus one fifty seven point five divided by ten. ये सुनो, अब ये डेसिमल एक और पीछे चला जाएगा because ten का डिवाइड हो रहा, तो one fifty seven point five minus fifteen point seven five.
Yes.
Agree कि not agree?
Agree.
सो चलिए सब्ट्रैक्ट करना है, one fifty seven point five minus fifteen point seven five, one five, ये सुनो, point seven Five, यहाँ जीरो कर दीजिए।
Point seven five.
क्लियर? अब हमको सब्ट्रैक्ट करना है, करें। टेन में से फाइव गया, कितना बच गया, five.
Five fourteen fourteen.
ये अपने पास Fourteen में से सेवन गया, कितना बचा, Seven हो गया, ठीक है ना।
Four three seven. Six five one.
अब यहाँ पे ये सिक्स में से फाइव जाएगा, कितना बन जाएगा, वन बन जाएगा। फाइव माइनस वन फोर और one one. So answer is one forty one point seven five. Is there answer?
Yes.
Yes, तो one forty one point seven five इसका आंसर होगा। ओके, क्लियर?
Yes.
चलिए गाइज अगला क्वेश्चन देखते हैं। A park of one hundred, fifteen hundred metre long and seven fifty metre wide. चलिए देखिए एक पार्क है, ये वन फिफ्टीन हंड्रेड मीटर लॉन्ग है, so this is 1500 metre and this is seven point seven fifty metre, seven fifty metre wide है। Okay, A cyclist has to take 4 round of this park. How much time he will take at a speed of 4.5 kilometer per hour? 4.5 kilometer per hour. इस रफ्तार से चलेगा, मतलब ये स्पीड दी गई है, इसको कितना टाइम लगेगा, कितने राउंड के लिए? 4 राउंड के लिए। कितने राउंड के लिए?
चार
तो अगर ये रेक्टेंगुलर पार्क है, ये 1500 है तो ये भी 1500 होगा और ये भी कितना होगा 750।
seven hundred fifty
तो पहले हमको पेरीमीटर निकाल लेना है, तो मन ही मन में निकालो भाई 1500, 1500, 3000 और 3000 के बाद ये हो गया अपने पास पंद्रह, seven fifty, seven fifty का डबल कितना होगा बताइए, 1500।
three thousand seven fifty fifteen hundred forty five hundred
okay, 1500। तो कुल मिलाकर के 4500 हमारी पेरीमीटर आ गई। कितनी आ गई?
perimeter five hundred perimeter
4500 हमारी आ गई है पेरीमीटर एक राउंड की। ये सुनो, अब ये जो टोटल साइकिलिस्ट है डिस्टेंस कितनी चल रहा है, 4 multiply by 4500।
four round forty five hundred
ये सुनो, 45 फोर जा कितना होता है 180, तो 45 फोर जा 180 और ये डबल जीरो, ये किसमें आ रहा है, मीटर में आ रहा है।
one eighty और zero zero metre metre
किसमें आ रहा है, metre में। Now this is 18 multiply by, मैं इसको लिख सकता हूँ 1000 मीटर। यस और no, 18 into one thousand and 1000 metre equal to 1 kilometre.
yes
So all total is equals to how much, 18 kilometre.
eighteen के metre
18 kilometre equal to 18,000 kilometre. Yes और नो।
yes
अब आपको निकालना है, फॉर्मूला लगाइए, speed equal to distance upon time, speed equal to distance upon time.
time distance upon
तो टाइम निकालना है तो टाइम को ऊपर ले जाइए, time equal to distance upon speed, से यस और no, time equal to distance upon speed.
yes speed
Now what is distance, 18 kilometre, and what is speed, 4.5 kilometre per hour.
eighteen kilometre four point five
Yes और no, it is 4.5 kilometre per hour.
yes kilometre per hour ऊपर yes cancel
तो आवर पलटी मार के कहाँ चला जाएगा, ऊपर। यस और नो, kilometre से किलोमीटर, सो 18 है और नीचे बचा है 4.5 और यहाँ पे आवर लिखा हुआ है, डेसिमल काटेंगे ऊपर क्या आएगा, zero.
four point five zero
So 180 divided by 45, 45 four जा 180, आंसर इज 4 आवर्स।
five
कितने hours, check the answer, answer is 4 hour.
four
Yes और no, yes.
yes
So correct answer is D, 4 hour. चलिए बच्चों देखिए अगला क्वेश्चन जो है ना, बहुत लैंग्वेज में उसकी बहुत ही लैंग्वेज उल्टी पुल्टी है, इसलिए बच्चे कंफ्यूज जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 मैं करा रहा हूँ, क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। One fourth, one fourth of flock of birds are at the river bank, मतलब कुल मिला के एक्स बर्ड्स थे। कितने बर्ड्स थे?
X birds
x birds थे, उनके एक्स के 1/4 जो हैं वो रिवर बैंक पे हैं। किस पे हैं? रिवर bank पे हैं, are the river bank.
river bank
ठीक, रिवर बैंक, ये रिवर बैंक के हैं। अब कह रहा है and one fifth of that flock, इसका, इसका नहीं, एक्स का नहीं, एक्स बाई फोर का, मतलब एक और पार्ट है इसका कि एक्स बाई फोर का, एक्स बाई फोर का one fifth means one upon five, one upon five, x one fifth of the that flock are their nest, it means x upon twenty, x upon twenty.
और का five twenty
ये जो पार्ट है ये किसमें है, नेक्स्ट में है।
नेस्ट में
Okay, these are in nest.
Nest
Okay, तो मैंने पढ़ दिया क्वेश्चन, फिर से पढ़ूँगा। One fourth of a bird, flock of a bird are at the river bank and one fifth of that flock are in their nest, remaining 22 birds are wandering in search of food. अब इसके बाद बच कितने गए, बाईस, twenty two, twenty two, they are wandering food for, uh, wandering in the search of food.
twenty two food
Okay, so total आपको बताना है कि what is the number of bird which are in their nest. उनमें आपको बताना है कि कितने बर्ड थे जो नेस्ट में थे।
नेस्ट में थे।
अब देखिए कैसे होगा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे भाई। टोटल बर्ड कितने हैं, एक्स।
एक्स
अब एक्स इन तीनों से मिलकर के बनेगा, x equal to x by four plus x by twenty plus twenty two. बोलिए हाँ है ना, क्योंकि टोटल बर्ड का हिसाब किताब यही है कि कुछ रिवर में थे, कुछ घोंसले के अंदर थे और कुछ घूम रहे थे, वॉन्डरिंग कर रहे थे।
हाँ।
बोले यस और नो।
यस
चलिए तो हम इसको सॉल्व करते हैं। ये अकेला है तो x, x minus four को लेफ्ट में ले आएँगे तो x minus four minus हो गया और x plus upon twenty भी इधर आ जाएगा तो माइनस हो गया, is equals to twenty two. Yes और नो।
yes
इसके नीचे कुछ भी नहीं, it means one. Now take the LCM, four and twenty का एलसीएम कितना आएगा, ट्वेंटी।
twenty
now twenty में वन का डिवाइड किया twenty, so it will be twenty x minus five x minus x.
twenty twenty x minus five x minus X equals to twenty two
Okay, so simple, equal to twenty two. Now twenty x plus में है, now this is minus five, this is minus x, how much it is, minus six x, minus six x equals to ये मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेंटी टू ज़ा forty, forty four, twenty two ज़ा forty four and it will become four forty.
minus x four hundred forty
Now 20 minus 6x equals to how much, 14x equals to how much, 440.
fourteen x four forty yes
Yes or no? So x equals to 440 upon 14.
four forty upon fourteen
Now tell let divide 440 by 14. 440 14 3 ja 42.
fourteen three जा forty two two zero zero
Yes or no? 2 and 0. यहाँ तो कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब इनकम्प्लीट बर्ड्स आ रहे हैं। Let's see guys, let's see, हम अपने काम को यहाँ आगे बढ़ाते हैं, या तो फिर क्वेश्चन में कोई मिस्टेक होगी। So x equals to 440 and divide by 14. Okay, now अब हमसे बोला गया है कि आपके जो बर्ड्स जो हैं वो नेक्स्ट में कितने हैं? तो बर्ड्स जो नेक्स्ट में है वो one by x by twenty है। कितने हैं? एक्स बाई Twenty.
Twenty.
तो नेक्स्ट वाले बर्ड्स हमको निकालने हैं, तो answer is x by twenty. Clear है ना? हमको एक्स बाई ट्वेंटी निकालना है। तो एक्स हमारे पास कितना आया है?
Four hundred forty upon fourteen.
Four hundred forty, four hundred forty upon fourteen, और बाई ट्वेंटी तो यहीं पर कितना आ जाएगा?
Fourteen.
ट्वेंटी, ठीक है ना।
Twenty.
तो मैं इसको कैंसिल करता हूँ, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। सो बचा कितना? Forty four upon fourteen into कितना? टू। टू से कितने बार जाएगा? Twenty two. तो Correct answer twenty two upon fourteen आ रहा है, बट ये हो नहीं सकता क्योंकि ट्वेंटी टू अपॉन फोर्टीन कभी बर्ड्स ऐसे नंबर में तो आ ही नहीं सकते हैं कि twenty two by fourteen birds, birds तो कंप्लीट होंगे।
Twenty two.
मतलब इस क्वेश्चन में कोई ना कोई मिस्टेक है, ये क्वेश्चन जो है ये करेक्ट नहीं है। तो इसका करेक्ट क्वेश्चन क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। ये जो करेक्ट क्वेश्चन इसमें ऐसे होगा कि टोटल बर्ड्स जो एक्स हैं उसमें से उसके जो वन फोर्थ हैं, वन फोर्थ है कहाँ पर है भाई साहब? वन फोर्थ कहाँ पे है?
River bank.
रिवर बैंक पे है, रिवर Bank पे है, ओके। और टोटल के ही वन फिफ्थ, टोटल के ही One fifth, ये नहीं कि इस रिवर वालों के वन फिफ्थ।
One.
यहाँ पर क्वेश्चन को अपनी लैंग्वेज थोड़ी सी शायद चेंज करनी चाहिए, या तो क्वेश्चन को चेंज करनी चाहिए या हमने शायद पढ़ा होगा। मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूँ क्वेश्चन को। One fourth of the one fourth of the flock of a bird are at river and one fifth of that flock, one fifth of that flock, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है, इनको बोलना चाहिए and one fifth of total birds, इस तरीके से शायद बोलते हैं।
नहीं। Total birds.
तो यहाँ पे कंफ्यूज कर दिया इन लोगों ने, है ना, मतलब हिस्से का हिस्सा करवा दिया जबकि टोटल का हिस्सा होना है। वन फिफ्थ है और बचे कितने बाकी के बाकी ट्वेंटी टू। अब बिल्कुल शायद सही हो सकता है।
Twenty two.
तो अब ये क्या सीन बनेगा, x equals to x by four plus x by five plus twenty two.
X up equals to x by four plus x by five plus twenty two.
Okay, so अब यहाँ पे x minus x by four minus x by five equals to twenty two.
Two.
तो अब देखिए ऐसा कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है ना, तो आप बिल्कुल भी मत करिए, इसको एकदम लास्ट के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि फिर तो ये रहेगा कि शायद क्वेश्चन की लैंग्वेज चलो गलत है, मगर हम ही कोशिश करेंगे कि आंसर मैच कराने का कोशिश करेंगे। क्लियर है आप लोग को? हाँ, तो फिर कुछ कर नहीं सकते हैं। सो फोर एंड फाइव इधर ट्वेंटी आएगा, here it is twenty x, here it is four five ज़ा फाइव एक्स एंड फाइव फोर ज़ा nine x.
Twenty.
So wait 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 wait,
Twenty divided by four five.
yes fine, correct correct it is, no problem.
Five x.
Okay, and here four x आएगा, ये बस गलत था। Four x equals to how much, कितना twenty two. Now twenty minus nine x, because five and four add हो जाएंगे, सो ट्वेंटी एक्स माइनस का nine x upon twenty, so twenty से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ट्वेंटी टू जा फोर फोर्टी, ये आ जाएगा। Okay done.
Now this is how much 11x equals to 440, x equals to 440 upon 11, 11 4 जा 44, so 4 into 0 40, clear, 4 10 जा 40, so answer x equal to 40 है।
Eleven x equal to four hundred forty. Four hundred forty upon eleven. Forty.
बर्ड हमको x नहीं चाहिए, हमको इन लोगों ने पूछा था कि कितने बर्ड्स जो हैं, हम्म, क्या पूछा था भाई, I think कितने बर्ड्स, किस चीज़ के बारे में पूछा था बताइए,
In the nest.
In the next. तो इन नेक्स्ट में कितने बर्ड थे, x upon five, X upon five.
X upon five.
तो x हमारे पास कितना आया है, 20 आया है और 5, so answer is 4 birds.
Twenty
कितने बर्ड्स होंगे, तो चार, no no no, x 20 नहीं आया भाई, 40 आया है, 40 आया, गलती हो गई यहाँ पे, 40 डिवाइड बाई 5, 5 8 जा 40, 5 8 जा 40, तो correct answer equals to x by five पूछा गया है, x by five equal to eight birds.
four. Forty.
कितने बर्ड्स, 8 birds.
Eight birds.
पक्के में एक ऑप्शन इसमें 40 दिया होगा, बहुत सारे बच्चों ने 40 भी लगा दिया होगा।
Match कर रहा
ये देखिए एक ऑप्शन 40 भी दे रखा है, तो बच्चों ने क्वेश्चन पूरा ना पढ़ते हुए जैसे x 40 आया होगा वैसे ही आंसर में 40 जड़ दिया होगा और बच्चे के आंसर गलत हो गए। भैया आपसे x नहीं पूछा गया, आपसे x upon five पूछा गया है। Okay done. Okay guys, moving to the next question. Question number is 45। ध्यान से सुनिए, मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, A passenger train running at a speed of 80 kilometer per hour, मतलब जो ट्रेन की स्पीड है this is equals to 80 kilometer per hour. The original speed of the train is 80 kilometer per hour.
hour.
Okay, leaves a railway station, ठीक है, रेलवे स्टेशन को छोड़ दी है। After 6 after hour a goods train leaves and overtake it in 4 hour. देखो भैया, ये ट्रेन मान लो, ये ट्रेन मान लो ये प्लेटफॉर्म है, इसको ये छोड़ चुकी है, इसको ये छोड़ चुकी है।
हम्म। छोड़ चुकी है।
यहाँ से ये ट्रेन चलते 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 चलते, ठीक है ना, ये ट्रेन चलते चलते 80 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है and leaves a railway station 6 hour after a goods train and overtakes in 4 hour. देखो भैया क्वेश्चन की लैंग्वेज बड़ी तगड़ी दी गई है। 6 घंटे के बाद एक गुड्स ट्रेन यहाँ पे आती है प्लेटफॉर्म पे, ये यहाँ पे पहुँच गई है, ठीक है। 6 घंटे के बाद एक ट्रेन यहाँ पे आती है, कितने घंटे के बाद?
छः घंटे के बाद।
6 घंटे के बाद एक ट्रेन यहाँ पे आती है। मान लो ये ट्रेन सुबह वाली जो थी ये टी बजे थी यहाँ पे, कितने बजे?
तीन बजे।
टी बजे। तो ये जो अगली गुड्स ट्रेन आती है वो आती है टी प्लस सिक्स बजे, मतलब कि 6 घंटे के बाद।
बाद।
और 6 घंटे के बाद ये ट्रेन 4 घंटे और चलती है बड़ी जोर से, बोलो जी, 4 घंटे और चलती है, मतलब टोटल 6 घंटे ये वाले और 4 घंटे ये वाले, टोटल कितने हो गए?
तेज से। यूनिफॉर्म।
10 घंटे।
दस।
और 10 घंटे स्पीड अप करने के बाद ये ट्रेन कहीं पर इसको मिल जाती है और ये इसको ओवरटेक कर देती है, आगे निकल जाती है हेलो करके।
ओवरटेक वाला।
ओके, तो कह रहा बताइए
हम्म।
कि गुड्स ट्रेन की स्पीड क्या है? गुड्स ट्रेन की स्पीड क्या है?
क्या?
मैंने मान लिया गुड्स ट्रेन की स्पीड है x kilometre per hour.
X kilometre per hour.
Okay, now speed equal to x kilometre per hour.
Hmm
देखो भाई बहुत मस्त क्वेश्चन है ये। ऊपर वाली ट्रेन की स्पीड कितनी थी? 80 किलोमीटर पर आवर।
hmm
मतलब एक घंटे में, वन आवर में कितने किलोमीटर आगे बढ़ जाती थी?
eighty K M.
80 kilometre. तो इसको टोटल कितने घंटे का टाइम मिल रहा है अब? 10 घंटे का, क्योंकि 6 घंटे बाद तो ट्रेन आई है दूसरी वाली और 4 घंटे उसको पकड़ने में लगे। बोलो जी यस और नो।
Yes.
तो टोटल 10 घंटे का टाइम मिला ऊपर वाली ट्रेन को। तो जब एक घंटे में 80 किलोमीटर है तो 10 घंटे में कितने किलोमीटर?
Yes.
80 इंटू टेन, बोले तो 800।
Ten.
बोले यस की नो?
Yes.
भाई एक घंटे में आप 80 किलोमीटर चल रहे हो, यस और नो? तो 10 घंटे में कितने चलोगे? 800 किलोमीटर चलोगे कि नहीं चलोगे?
चलेंगे।
तो मतलब 10 आवर में ये टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी?
Eight hundred Kilometre.
800 kilometre. अब आप कहोगे सर हमको तो फॉर्मूले से सिखा दो, तो फॉर्मूले से देख लो बच्चों। Speed equal to distance upon time, बोलिए हाँ है ना? तो distance equal to speed into time, ये इधर चला जाएगा।
यहाँ time
तो स्पीड कितनी है? 80 kilometre per hour.
per hour.
Time कितना है? 10 our.
Ten hour.
Our से our cancel हो गया, आंसर 800 किलोमीटर।
Metre.
तो मतलब इस ट्रेन को, ये जो नई ट्रेन है अपनी, इसको कितने घंटे, कितना distance पड़ने लगेगा?
Eight eight hundred kilometre.
800 kilometre. Clear है?
किसको? गुड्स वाली को कि जिसको ओवरटेक?
गुड्स वाली को जो ट्रेवल करना है 800 किलोमीटर ट्रेवल करना है, यस और नो?
हाँ।
अब देखिए गुड्स वाली की स्पीड निकालना है, तो speed equal to x equal to distance कितनी ट्रेवल करनी है?
Eight hundred Kilometre.
800 kilometre. और ये डिस्टेंस इसने, गुड्स वाली ने कितने आवर में ट्रेवल कर ली है बोलिए?
टेन।
गलत। 6 घंटे बाद तो वो आई थी, 4 घंटे में तो इसने यहाँ से यहाँ चल लिया ना।
छः घंटे में कहाँ?
6 घंटे में तो प्लेटफॉर्म पे आई थी, 6 घंटे लेट। केवल इसने यहाँ से यहाँ तक चलने में देखो कितने आवर लिए हैं, 4 आवर्स। क्वेश्चन पढ़ लीजिए, कितने आवर्स लिए हैं?
फोर हाँ।
4 आवर्स। यस और नो? कितने आवर्स लिए हैं?
फोर।
4 आवर्स। भाई 6 घंटे तो पीछे से आई है ना लेट, हमको मतलब तो अपने इस प्लेटफॉर्म से है ना, तो कितना टाइम लिया?
हाँ।
4 our लिया ना।
Four hour.
So answer it is 4 hour. Yes और नो?
Two hundred
4 से कैंसिल हो गया, आंसर 200 किलोमीटर पर आवर। बड़ी तेज भगा रहा भाई ये गाड़ी, 200 किलोमीटर पर Our की स्पीड से ये इसको रीच कर लेगा।
hour.
क्लियर हुआ? So correct answer is 200 kilometre per hour. What is the speed of the goods train equal to 200 kilometre per hour? भाई 200 किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए। What is the speed of the goods train? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, यहाँ से wait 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 wait, but यदि इधर से लेकर के डिस्टेंस बन रही है इसकी कितनी, इधर से लेकर के डिस्टेंस बन रही है 800 किलोमीटर, देखिए बच्चों, ये जो मिस्टेक यहाँ पे हुई है ना, ये हमने क्वेश्चन को उल्टा पढ़ लिया, इस वजह से हो गई यहाँ पे मिस्टेक। क्वेश्चन हमने गलत पढ़ लिया, मतलब क्या कहा जाए। अब आओ फिर से मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ, देखो भाई क्या कह रहा क्वेश्चन। क्वेश्चन मैं पूरा पढ़ देता हूँ। A passenger train running at a speed of 80 kilometre per hour leaves a railway station 6 hour after a goods train. मतलब पैसेंजर ट्रेन ने बाद में छोड़ा स्टेशन, मैंने गुड्स ट्रेन को बाद में छुड़वा दिया, मालगाड़ी को। यहां पर गुड्स ट्रेन पहले छोड़ चुकी है और पैसेंजर ट्रेन बाद में छोड़ी है। समझ रहे हैं आप भाई साहब?
हम्म।
हाँ, तो होता क्या है, फिर कैसे क्वेश्चन पढ़ूंगा। A passenger train running at a speed of 80 kilometre per hour. तो ठीक है भैया, पैसेंजर ट्रेन की स्पीड जो है वो है एट,
एट्टी किलोमीटर पर आवर।
ठीक है। Passenger train running at a speed of 80 kilometre per hour leaves a station 6 hour after goods train. मतलब 6 घंटे बाद गुड्स ट्रेन के 6 घंटे के बाद, तो मतलब 6 घंटे पहले एक गुड्स ट्रेन आई होगी, 6 घंटे के पहले एक गुड्स ट्रेन आई होगी 6 आवर के पहले।
छः आई
और नीचे जो है पैसेंजर ट्रेन है, नीचे कौन सी ट्रेन है?
पैसेंजर।
पैसेंजर ट्रेन है, ठीक है ना। तो गुड्स ट्रेन कितने घंटे पहले आई है? 6 घंटे पहले। तो मतलब गुड्स ट्रेन 6 घंटे तक चल चुकी होगी, चल चुकी होगी कि नहीं चल चुकी होगी?
हम्म।
क्लियर? तो गुड्स ट्रेन 6 घंटे तक चल चुकी है, तो गुड्स ट्रेन को 6 घंटे यहां मिल गए, मिल गए।
हम्म।
और जब गुड्स ट्रेन यहां पर पहुंची, 6 घंटे जब खत्म हुए, गुड्स ट्रेन यहां पर पहुंची, तब पैसेंजर ट्रेन आ गई स्टेशन पे, आ गई।
हम्म, आ गई।
और अगले 4 घंटे में गुड्स ट्रेन जहां तक चली है, गुड्स ट्रेन जहां तक चली है, मतलब मालगाड़ी जहां तक चली है अगले 4 घंटे में, ये 4 घंटे यूटिलाइज हुए, ठीक है ना।
चलिए। हम्म।
उतने ही 4 घंटे में, मतलब यहां से लेके यहां, क्योंकि जब ये यहां आई थी ट्रेन, मान लीजिए ये ट्रेन आ गई थी भोपाल, उस समय ये ट्रेन यहाँ पे भोपाल यहाँ पे पहुंची थी 6 घंटे वाली लेट, उस समय यहाँ पर ही पहुंच गई थी ट्रेन, ठीक है ना।
हम्म।
और 4 घंटे में इसने अपने आप को यहाँ पर ला दिया एकदम बराबर। ये कितने आवर लगे इसको? 4 आवर, मतलब 4 आवर में ये यहाँ से यहाँ तक चली है केवल, और 4 आवर में इसने ये पूरा का पूरा इसको कवर कर लिया, कर लिया।
हम्म।
तो आपको बतानी है कि इट्स गुड्स ट्रेन की स्पीड कितनी है, पैसेंजर ट्रेन की स्पीड कितनी है, 80 किलोमीटर पर आवर। बोलिए सुनो।
यस।
तो ध्यान से देखिए पैसेंजर ट्रेन को एक्चुअली चलना कितना पड़ा, एक आवर में 80 किलोमीटर, इसको केवल कितना चलना पड़ा, 4 आवर।
फोर।
तो एट फोर जा थर्टी टू, यानी कि 320 किलोमीटर। यस और नो?
हम्म।
नहीं आया समझ में?
आ गया।
ऐसे भी देख ले सकते हैं आप कि speed equal to distance upon time, तो distance equal to speed into time, तो speed equal to how much कितना बेटा ये 80 किलोमीटर पर आवर। बोले सर ना।
हम्म।
इंटू टाइम कितना मिला? फोर आवर। आवर से आवर कैंसिल, फोर फोर या थर्टी टू, यानी कि थ्री ट्वेंटी किलोमीटर। बोलिए ऐसा नो, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो टोटल डिस्टेंस है, बोलो भाई कितने किलोमीटर है?
Three twenty kilometre.
Three twenty kilometre. और इतनी थ्री ट्वेंटी किलोमीटर को इट्स गुड्स ट्रेन ने कितने में ट्रेवल किया है? छः घंटे ये और चार घंटे ये, मतलब कि टेन आवर, ठीक है ना। छः घंटे ये चार घंटे ये, ओके। तो मतलब इतने डिस्टेंस को इस ट्रेन ने टेन आवर में ट्रेवल किया, यस नो। हमें चाहिए इसकी स्पीड, तो मैंने इसकी स्पीड कितनी मान ली है? एक्स। कितनी मान ली है?
X.
X. Now speed equal to distance upon time, X equal to distance. बोलिए डिस्टेंस कितनी है? थ्री ट्वेंटी, यस और नो।
हम्म।
अपॉन टाइम कितना लगाया है पैसेंजर गुड्स ट्रेन ने? Six hour here and ten four hour here. How much time total?
Ten Hours.
Ten hour. Ten zero zero cancel, answer is thirty two kilometre per hour. अब ये बिल्कुल सही है बेटा, answer is thirty two kilometre per hour, ये होगा आंसर में। ओके डन।
Done.
तो हमने क्या गलती कर दी थी? हमने पैसेंजर की जगह गुड्स ले लिया था, गुड्स की जगह पैसेंजर ले ली थी। समझ में आ गया ना आपको ये क्वेश्चन?
हम्म।
हुआ क्या, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ कि गुड्स ट्रेन पहले आके छूट चुकी है, गुड्स ट्रेन चलती जा रही एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे, छः घंटे में गुड्स ट्रेन पहुंच गई कहीं।
हम्म। भोपाल।
ये छः घंटे के बाद यहाँ पर छः घंटे में यहाँ तक पहुंच चुकी है। ओके, अब यहाँ से ट्रेन जिस समय ये यहाँ पे पहुंची है उस स्टेशन पे एक नई ट्रेन आ गई है, वो पैसेंजर ट्रेन है, बोलो हाँ।
हम्म। हम्म।
और अब ट्रेन दोनों चलना शुरू हुई है, ठीक है ना, ट्रेन दोनों चलना शुरू हुई।
हम्म।
अगले चार घंटे में ये ट्रेन यहाँ पर पहुंच गई है, क्लियर है।
हम्म।
और उस चार घंटे में, क्योंकि पैसेंजर ट्रेन तेज होती है, उस चार घंटे में इसने पूरी डिस्टेंस कवर करके अपने बराबरी पे ला दिया।
हम्म।
क्लियर हुआ? तो इस ट्रेन को टोटल कितने घंटे मिल गए?
हम्म।
दस घंटे। कितने घंटे?
दस।
दस our, ten hours, yes और no. But this train, the passenger train will have got how much hours?
Four.
Four hours exactly. Okay done.
Done.
So in this way आप इसको निकाल सकते हैं। So the speed of the passenger train is eighty kilometre per hour.
Hmm.
So in one hour it will cover eighty kilometre, तो in the four hour eight into four three twenty kilometre. How much?
Three twenty
Three twenty means this distance equal to three twenty kilometre.
Metre.
Now speed of the this train, goods train equal to total distance equal to three twenty and time taken equal to six plus ten equal to how much? ten hour. Cancel cancel, answer thirty two kilometre per hour.
hmm.
Done. Any problem?
नहीं।